आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो, तुम्हारा आज का प्रश्न है कि सांद्र क्षार OH निगेटिव की उपस्थिति में ट्राईमेथिल एसिटल्डिहाइड किससे गुजरता है? ठीक, तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे लिख रखा है कि ट्राईमेथिल एसिटल्डिहाइड, तो ट्राईमेथिल एसिटल्डिहाइड कैसे बनता है? C C S three C S three C S three और सी डबल बंद ओ और एच, इसे कहते हैं ट्राईमेथिल एसिटल्डिहाइड। तो इसकी अभिक्रिया जब सांद्र क्षार से होती है, मतलब कि NaOH या KOH जैसे क्षार से होती है, ठीक है, क्योंकि ये सांद्र होता है, ठीक है, यह प्रबल क्षार होता है, तो मान लेंगे कि इस प्रकार के क्षार, ठीक है, से जब अभिक्रिया होती है किसकी, ट्राईमेथिल एसिटल्डिहाइड से, तो ये कौन से अभिक्रिया से गुजरता है? ये हमारा कैनिजारो अभिक्रिया से गुजरता है। ठीक, क्यों? क्योंकि कैनिजारो अभिक्रिया उन अभिक्रियाओं को कहते हैं जिनमें कार्बोनिल ग्रुप के बाद जो कार्बन होता है, मतलब अल्फा कार्बन, उस पे अल्फा हाइड्रोजन नहीं पाया जाता, नहीं पाया जाता। ठीक है, यहाँ पे अल्फा कार्बन कौन सा है? ये वाला हमारा अल्फा कार्बन है, इस पे अल्फा हाइड्रोजन कितना है? जीरो। तो इस पे कौन सी अभिक्रिया होगी? कैनिजारो अभिक्रिया। और अगर अल्फा कार्बन पाया जाता तो एल्डोल संघनन होता, ठीक, लेकिन अल्फा हाइड्रोजन नहीं होने की वजह से यहाँ क्या होगा? कैनिजारो अभिक्रिया। तो चलिए अभिक्रिया देखते हैं। तो अभिक्रिया कुछ इस प्रकार से होगी, ये होता है C S three C S three C double बंद ओ एच, और इसका जब दो मोल हम लेते हैं और एन ए ओ एच जैसे सांद्र क्षार से अभिक्रिया कराते हैं तो ये किसमें परिवर्तित हो जाता है? यह एक मोल अल्कोहल में परिवर्तित हो जाता है, C S two O H, और एक मोल लवण में परिवर्तित हो जाता है, जो कि होता है C S three C C S three C S three C double बंद ओ फिर ओ एन ए। ठीक है, इस प्रकार से। ठीक, तो इस प्रकार से हमारी कैनिजारो की अभिक्रिया होती है। तो कैनिजारो अभिक्रिया किसके लिए होती है? जिसमें अल्फा हाइड्रोजन नहीं पाया जाता। तो हमारे यहाँ से तीसरा विकल्प सही होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।